नमस्कार दोस्तों, Sports Yaari देख रहे हैं आप। मेरा नाम है नितिन भारद्वाज। ROHIT SHARMA को नहीं मिला राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का इनविटेशन। जी हां, आप लोगों को यह बात सुनकर हैरानी जरूर होगी और आप ये भी सोच रहे होंगे कि भाई रिपोर्ट्स तो पहले आई थी जहां पर ROHIT SHARMA का नाम था इनविटेशन गेस्ट लिस्ट में। आपको वो रिपोर्ट भी दिखा देते हैं जहां पर ROHIT SHARMA का नाम वहां आया था, जहां पर उनको इनविटेशन मिला था। ये इनविटेशन गेस्ट लिस्ट है जहां पर उनका नाम है सचिन तेंदुलकर, धोनी, KOHLI, गावस्कर, कपिल देव, द्राविड़, सहवाग, गांगुली, कुंबले और रविंद्र जडेजा के साथ ROHIT SHARMA का नाम भी यहां पर मेंशन है। लेकिन लोगों ने सवाल उठाने शुरू कर दिए जब राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के समारोह में ROHIT SHARMA की कोई भी तस्वीर नहीं आई और बल्कि ROHIT SHARMA की उस वक्त प्रैक्टिस की तस्वीरें काफी ज्यादा वायरल हो रही थी। तो वहां पर अटकलें ऐसी लगने लगी कि शायद ROHIT SHARMA को इनविटेशन मिला ही नहीं और अगर इनविटेशन मिला होता तो ROHIT SHARMA जरूर राम मंदिर के इस कार्यक्रम में, इस समारोह में पहुंचते। वहीं अगर हम ROHIT SHARMA के फेलो क्रिकेटर्स की बात करें तो VIRAT KOHLI को भी इनविटेशन मिला था, महेंद्र सिंह धोनी को भी इनविटेशन मिला था और वहां पर उनकी तस्वीरें भी वायरल हुई थी, उनकी तस्वीरें भी इंटरनेट पर सभी के सामने आ गई थी। लेकिन यहां पर ROHIT SHARMA को अगर इनविटेशन मिला था तो कोई भी तस्वीर भारतीय कप्तान की वहां पर सामने नहीं आई थी और इसी वजह से अब सोशल मीडिया पर यह काफी ज्यादा चर्चा कर रहा है टॉपिक, क्या वाकई में टीम इंडिया के इस वक्त के तीनों फॉर्मेट के कप्तान ROHIT SHARMA को राम मंदिर के इस कार्यक्रम के लिए इनविटेशन मिला था या नहीं मिला था। तो आप लोग भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्या ROHIT SHARMA को इनविटेशन राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए मिला था या नहीं मिला था, क्योंकि अगर मिला होता तो ROHIT SHARMA प्रैक्टिस करने की बजाय राम मंदिर जरूर आते। कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और Subscribe जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।